pmc Hindi से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करें।
स्कूल में भी मुझे जो मुझे कुछ समझ में नहीं आता था, बट एक साइड में एक पैरेलल ट्रैक एक रहता था कि मैं कुछ स्पेशल हूँ। ये भी मुझे फील होता था, मैं मैं स्पेशल हूँ, ऐसा मैं ग्रेट हूँ, मैं डिवाइन हूँ, मैं प्योर हूँ। ये सोरा कोई बताते नहीं थे, बट मुझे अंदर फीलिंग्स आते थे। At the same time music class में सर डांटते थे कि तुमको नहीं आता, मेरे पास मत आओ तुम सीखने के लिए, तुम्हारा फीस भी मुझे नहीं चाहिए। पनिशमेंट ऐसा मिलता था कि अ, मेरे ड्रेस के पीछे बड़ा सा अक्षर में लिख के कि इसने ये वर्क नहीं किया, ये ऐसे ही है, ऐसा टैग लेबल करके पूरा दिन उसी लेबल के साथ मुझे स्कूल में रहना।
नमस्कार दोस्तों, pmc Hindi Aatma Ki Yatra कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम एक बार फिर से Paavani मैम से मिलेंगे और उनसे जानेंगे कि उनके जीवन में एक जो नया चैलेंज के रूप में उनका बच्चा था, उन्होंने उसको कैसे डील किया और अपने जीवन को और आगे कैसे समझा और समझाया। तो जानते हैं। Paavani जी, आपका स्वागत है Aatma Ki Yatra कार्यक्रम में।
Thank you, thank you so much, thank you once again.
Paavani जी, जैसा कि हमने जाना आपसे कि आपका जो बच्चा था वो धीरे धीरे सर्कमस्टांसेस के हिसाब से एक नई नई बीमारी के साथ, नई डेफिशिएंसी के साथ सामने आना शुरू हुआ, तो आपने उसको कैसे हैंडल किया?
बहुत साल लग गया। अभी भी अभी बीस साल का है मेरा बेटा, सो सा, सालों साल उसके साथ आ, लगना पड़ रहा था, क्योंकि आ, मुझे उनके साथ साथ ही रहना पड़ा। हर एक चीज़ के लिए आ, वो डिपेंड हो गया, क्योंकि मल्टीपल चैलेंजेस है, मैंने जैसा बताया। तो आने वाला हॉस्पिटल, जाने वाला हॉस्पिटल, ऐसा हर रिहैबिलिटेशन सेंटर्स में लेके जाना और एवरी मिनट ऑन टोज रहना कि, कि उसको सेफ गार्ड करने के लिए, क्योंकि फिट्स भी शुरू हो गया उसको एट इयर्स के बाद, लगातार फिट्स मेडिसिन्स के वजह से उसका साइड इफ़ेक्ट्स ये सब चलता रहा। तो इस बीच में मैं मेरा दुखी हो जाना, Depression में चला जाना, गिल्टी फील करना, इसके इसका लाइफ मेरे वजह से ख़राब हो गया, ये सब फील करना, ये सब चल रहा था। और इस बीच में मुझे फील हुआ कि चलते चलते कि ये बच्चा मेरे अंदर के डिविनिटी को भी परिचय करवा रहा है। मैं फील हुआ कि हाँ, अगर को पहले उससे पूछती थी कि मुझे क्यों चुना, अगर किसी और के पास जाता तो तुमको बहुत अच्छा लाइफ मिलता। बट ग्रेजुअली मुझे ये भी समझ में आने लगा कि हाँ, मेरे अन, ये मेरे पास आया, अगर कोई और है तो ये नहीं कर पाएंगे। क्यों? मैं ये चार दीवार छोड़ के कहीं नहीं जाती थी, पूरा टाइम मैं डेडिकेट करती थी, कोई पार्टीज़ नहीं, कोई फंक्शंस नहीं, कोई आउटिंग्स नहीं। एंड मेरे हस्बैंड भी वैसे ही थे कि वो प्राइमरी इम्पोर्टेंस बच्चे को कम कंफर्टेबल रहना है, वो घर ही है, घर से ज़्यादा कहाँ कंफर्टेबल रहेगा, व्हील चेयर बाउंड है, तो हम लोग कहीं नहीं जाते थे। और दूसरों को भी परेशान क्यों करना है, किसी के घर जाना, ये सब हम लोग अवॉइड करते थे। बस ये चार दीवारों में मेरा लाइफ चलता था।
तो आपके जीवन में Paavani जी कब ध्यान आया? आप ध्यान क्यों करना चाहती थी?
यस, वेरी राइटली आस्क्ड। ये ध्यान वंडरफुल जर्नी ऐसा शुरू हुआ कि ये बच्चा पंद्रह साल तक जब हो गया तो मुझे पहले क्या होता था, छोटा छोटा इम्प्रूवमेंट्स दिखता था, माइक्रो लेवल, मतलब ओनली पेरेंट्स को ही, जो केयर टेकर होता है ना उसी को पता चलेगा, इतना माइक्रो लेवल। वो कुछ सीन नहीं होता था, फिर भी फीलिंग होता था यहाँ ये इम्प्रूवमेंट आया। सपोज ये उंगली वो, हिलाना ही सोचिए, वो भी एक ग्रेट माइलस्टोन होता था, ग्रेट अचीवमेंट होता था। हम सेलिब्रेट करते थे, बहुत सेलिब्रेट करते थे। मैंने बोला ना, स्कूलिंग में मुझे फील होता था कि अप्रिशिएट करना है, हाँ वो फंडामेंटल थिंग मैं पकड़ के चली। मैं हमेशा अप्रिशिएट करती थी मेरे बेटे को, दो ही इज़ मेंटली चैलेंज्ड, मैं इतना हाइप करती थी क्योंकि ही कांट सी मी, सो मेरा आवाज़ ही एक माध्यम है कि वो जाने, मेरा इंटोनेशन ही एक माध्यम है, वो जाने कि मदर बहुत खुश है। <laughs> तो मैं तालियां बजा के ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के उसको समझाती थी कि तुमने बहुत अच्छा किया, तो उसका फेस ब्राइट हो जाता था। और वो जो फील करता था ना, वो मेरे लिए फीडबैक था, रीइंफोर्समेंट था जीवन जीने के लिए। वो खुशी, वो जो डिवाइन स्माइल वो देता था जब मैं अप्रिशिएट करती थी, वो प्राइड मेरे लिए वो अचीवमेंट था। मीन्स यस, पेरेंट्स को ऐसा अप्रिशिएट करना है करके मुझे अपने आप को अप्रिशिएट करने का मन होता था। I am doing very good, ऐसा मैं देखती थी कि बहुत स्ट्रेन ना हो और उसको कंफर्टेबल रहो रहे, ये सब चलता था। बट जब 15 इयर्स में को वो माइक्रो लेवल इम्प्रूवमेंट भी देखना दिखना बंद हो गया, then मेरा थोड़ा डिप्रेसिव सिम्टम्स शुरू हो गए, क्योंकि वो बिल्कुल खड़ा भी नहीं हो पाता था। मैं बहुत डिप्रेस फील करती थी। अब ये तो होप लूज़ करना, तब तक होप था मुझे, थोड़ा सा खड़ा करके चार कदम मैं अपने हाथ से पकड़ के दुनिया को दिखा दूंगी, टच करा के ये ये है, ये है, बच्चों के बीच में लेके जाऊंगी, ये सब एक ख्वाहिश था। तो वो होप पे थोड़ा सा मुझे पानी डालना जैसा हो गया। तो फिर डिप्रेशन सिवियर होता जा रहा मेरा और पैनिक अटैक्स में बदल गया। एक रेकी टीचर से इंट्रोडक्शन करवाया मेरे फ्रेंड ने और वो हेमा सेल्वन मैम बहुत सपोर्ट कर रहे थे। रेकी मैं करती थी, फर्स्ट लेवल रेकी, एंड मुझे अच्छा लगने लगा। बट फिर से पैनिक अटैक्स शुरू हो गए, मतलब मेरा टेंशन लेवल बढ़ता गया, तो रेकी वाज नॉट सफिशिएंट, तो मुझे वो कुछ और चाहिए करके एक तड़प थी। तो meditation सिखाने के लिए मैम से बोला, रिक्वेस्ट किया, तो meditation एक बार करवाया मैम ने, बट ये ब्रेथ, ये सब श्वास के ऊपर ध्यान, ये सब नहीं मुझे समझ में आया। नो, उसके बाद क्या हुआ, मेरे आंट आंटी एक है फैमिली फ्रेंड्स, उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट किया, प्लीज़ तुम एक पिरामिड मास्टर से मिलो, मैं मुलाकात करवाऊंगी। तो मैं बहुत मना किया, but because of her request मैं बात करना शुरू हो गया। और वो पिरामिड मास्टर, मेरे आंटी का नाम हेमा है, उनका नाम भी हेमलता जी, और ये पिरामिड मास्टर जो है गुंटूर में रहते हैं, श्रीदेवी जी। फ़ोन पे ही बहुत महीने उन्होंने बात किया, मुझे एंकरेज करते थे, बट ध्यान उतना नहीं किया। ध्यान के बारे में फर्दर उन्होंने नवंबर के करीब ऐसा बताया थोड़ा बहुत। आ, तो मैं कोशिश करती थी, बट कुछ समझ में नहीं आता था, बहुत पेन आ जाता था लेग्स में, और ब्रेथ के ऊपर कैसे फोकस करना है मुझे समझ में नहीं आता था। बट ग्रेजुअली दिसंबर में मुझे और बढ़ गया वो चाहत कि मुझे करना ही है। तो ध्यान महाचक्रम में patriji लाइव करवा रहे थे, तो मैं यहाँ बैठ के, सर वहाँ गाइड कर रहे थे, तो घर में बैठ के ध्यान करना फिर से शुरू किया प्रॉपरली। एंड then मुझे थोड़े एक्सपीरियंसेस हुए, एंड uh, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये सारा को क्या क्या दिख रहा है। मास्टर्स दिख रहे थे, रमन महर्षि जी, राघवेंद्र स्वामी जी, और uh, वो एक ग्रेट सेंट है साउथ में, और शिव जी, पार्वती माता, ये सब दिख रहे थे मुझे। अर्ध अर्धनारीश्वर जी उनका रूप कैसे शिव जी के साथ पार्वती माता एक हो रहे हैं, वो वो तत्व क्या है, ये सब पता चल रहा था, बट क्लैरिटी में समझ में नहीं आ रहा था। बट ग्रेजुअली ध्यान में ध्यान करते करते मैं दो महीने में पाँच मिनट से शुरू करके थ्री आवर्स meditation में आ गई।
वाह।
पूरा दिन मुझे लग रहा था कि ध्यान ही ध्यान करना है, मुझे वो फिर से वो पैनिक अटैक्स में नहीं जाना है जो बहुत ही डरावना था। तो सांस लेने के लिए भी वो दिक्कत हो रही थी, तो उस स्टेट में नहीं जाना है मेरे बच्चों के लिए, मुझे खड़े होना है कॉन्फिडेंटली। तो मुझे अच्छा लग रहा था, एक जीवन में फिर से उमंग आ रहा था। और patriji के बारे में जब श्रीदेवी जी ने बताया तो मैं बहुत इंस्पायर हो गई। मुझे लगा ना कि जब थोड़ा सा तीन घंटे ध्यान तक आई और मुझे सेटल डाउन हो रही थी, पैनिक अटैक्स कम हो रहे थे, तो मुझे लगा कि मेरे जीवन में बदलाव आया। पहले एक फ्रेंड के लिए तरसती थी, एक हेल्पिंग हैंड के लिए, सब थे बट उनको समझा नहीं पाती थी कि मेरा क्या दिक्कत है, कैसे भी वो समझेंगे मेरे अंदर की चीज़ क्या है। तो ऊपर तो ठीक ठाक थी, तो वो हेल्पिंग हैंड में जो तरसती थी ना, ऐसा बहुत लोग तरसते हैं। ऐसा नहीं है कि उन लोगों ने मुझे हेल्प किया, उनको पता भी नहीं है, वो भी दुखी है। तो ये दुख से बाहर आने का एक ही एक रास्ता है, वो है meditation. जब श्वास के ऊपर ध्यान के बारे में आ, ये सर का संकल्प जो है, स्पेशली सर का विजन, पहली बात सबको इक्वली ट्रीट करना, सबको रेस्पेक्टफुली देखना और सबके साथ फ्रेंडशिप रखना, फ्रेंडली फ्रेंडशिप जो है, फ्रेंडशिप वो जिसके लिए मैं तरसती थी, वो फ्रेंडशिप के लिए जो मुझे समझे, वो फ्रेंडशिप वर्ड मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा, बहुत ही अट्रैक्टिव किया, मेरा हार्ट टचिंग लगा। एंड वो मास्टर जो है, वो लीडर, उससे ज़्यादा मुझे नहीं पता। सर को एक लीडर की तरह देखती थी, लीड कर रहे हैं, एक वाइड रास्ता ओपन किया सर ने, तो उतना ही मैं उनके बारे में जानती। I used to admire him. Wow, मैं बचपन से जो सेलिब्रेशन के लिए तरस रही हूँ, ये इनके पाथ में चलने के वजह से वो सेलिब्रेशन का गेट्स ओपन हो जाएगा। सेलिब्रेशन ही सेलिब्रेशन रहना है लाइफ में, और कुछ नहीं। और मेरे ही लाइफ में नहीं, हर एक लाइफ ऐसे ही सेलिब्रेशन में रोते हुए, डर में, जो बचपन से मैं फील करती थी, सब पूजा पाठ करते थे पेरेंट्स और समाज में पूजा बहुत, मुझे समझ में ही नहीं आता था। मैं सोचती थी इसमें भी मैं एवरेज हूँ या बिलो एवरेज हूँ, इसलिए मेरा घुस नहीं रहा है, मेरा ही अबनॉर्मेलिटी है कुछ तो। बट जब सर के बारे में सुना, मेरे दिल को जो सुकून मिला, मैं अब नॉर्मल नहीं हूँ। I am good, fine, fine नहीं फैंटास्टिक हूँ, क्योंकि मैं जो फील कर रही हूँ सब कुछ सर बोल रहे हैं। बचपन से जो फील करती थी, जो वॉइस आउट नहीं कर पाती थी, वो सर ने ऑलरेडी वॉइस आउट किया, दुनिया भर में बोल दिया, स्टेटमेंट पास किया कि लाइफ मतलब ऐसा होना चाहिए, सब इक्वल है, पढ़ाई है पढ़ाई नहीं है ये सब मायना नहीं रखता है, जो पूजा ज़्यादा करते हैं वो ग्रेट है, वो भी नहीं है। जैसा तुम रहना चाहते हो फ्रीली, फ्रीडम, ये वर्ड, ये फ्रेंडशिप एक है और फ्रीडम, ये मुझे इतना अच्छा लगा कि ये फ्रीडम के साथ मैं बहुत कनेक्ट हो गई। सो सर को मैं, patriji क्या है मुझे पता नहीं था बिल्कुल, क्योंकि मैं दूर में थी, सुने हुए बातें हैं बस। तो फ्रीडम जो सबके जीवन में होना चाहिए, नॉन इंटरफियरेंस, अमेजिंग लगा मुझे। सो हर एक जीवन में यही होना चाहिए, बट उनको पता नहीं है, तो मैं माध्यम बनूंगी। पता लगाने का वो जो रास्ता है, मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है। जो मैं तरस रही थी, एक इंसान ऐसे मिले हैं मुझे अभी इतने साल के लाइफ में, हम, मुझे वो ऑलरेडी सेलिब्रेशन मेरे लाइफ में एंटर हो गया, मुझे समझ में आ गया मेरे लाइफ में सेलिब्रेशन एंटर हो गया, सेलिब्रेशन ही होने वाला है एंड तक। एंड सेलिब्रेशन हर जगह मैं देखना चाहती हूँ, तरस रही थी हर जगह सेलिब्रेशन देखने के लिए तरस रही थी। तो वो कैसा होगा? ये ज्ञान और ये meditation पहुंचाना है। ज्ञान तो मेरे पास ये कुछ नहीं था, बस मुझे पता था कि ये ट्रू पाथ है, this is the ultimate path. सांसों के ऊपर ध्यान, ये भी क्लैरिटी में पता नहीं चला, बट एक इतना ऑब्सेशन था कि मुझे ये meditation के बारे में सभी को बताना है। और दिसंबर में मैंने सर के साथ स्टार्ट किया और जनवरी फर्स्ट को मैंने रेजोल्यूशन लिया। कभी भी जीवन में मैंने रेजोल्यूशन नहीं लिया, बट उस दिन रेजोल्यूशन लिया। अब ध्यान के वजह से मुझे ऑक्सीजन मिला, जीवन मिला, फिर से दोबारा जीने का जो अपॉर्चुनिटी है, ऐसा ही सबको मिलना है। तो 108 पीपल को इस साल में ध्यान है, ध्यान करिए, इतना मैं बोलूँगी। फिर क्या हुआ, मैं ध्यान के बारे में बताना शुरू किया। जो भी मेरे सामने आते थे मैं बोलती थी कि meditation meditation meditation, ऐसे ही बोलती थी। वो थक जाते थे लोग, मुझसे डरते थे आने के लिए मेरे सामने कि ये आए आएंगे जाएंगे तो फिर meditation के बारे में बोलेगी। फिर कुछ लोग क्या करने लगे कि meditation के बारे में उम, क्या है बता दो, अ, सही से एक्सप्लेन करोगे तो हम भी करना शुरू करेंगे, मुझे हमको तो समझ में नहीं आ रहा है कैसे आंख बंद करके मैं नहीं बैठ पाऊंगी, ऐसा बोलते थे। कुछ नहीं, आंख बंद करके बैठना प्रैक्टिस करना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस वो करने से सारा कुछ मिल जाएगा। अभी आप बिलीव नहीं करोगे बट करते करते आपको समझ में आएगा। फिर मेरे घर, हम मतलब वो आपके घर आके करेंगे करके बोल रहे थे। एक दो से लेके चालीस, अ, तीस लेडीज़ रोज़ आके ध्यान करना शुरू किया। मुझे कुछ आता नहीं था ध्यान के बारे में, कुछ पता नहीं था। बिलीव मी, मुझे, उम, वो बोलते थे कि तुम बोलो तो हम करेंगे। मुझे यही था कि अगर मैं बोल नहीं बोलूँगी तो चले जाएंगे, ध्यान नहीं करेंगे, कुछ भी बोलूँगी <laughs> तो बोलती रहती थी, वो करते रहते थे। They used to feel very good and थोड़ा सा वो आंख, वो स्पेस। एंड यहाँ मैं, मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ, घर में मेरे हस्बैंड ने मना नहीं किया, आने दिया, वो सब कुछ करने दिया। एंड मेरे, मेरा बेटा बहुत खुश रहता था। मेरे साथ साथ मेरी बेटी भी ध्यान में आ गई, वो भी करती थी, उनको भी थर्ड एक्सपीरियंसेस बहुत सारे होते थे एंड वो हेल्प करती थी मुझे meditation ये सेशंस, क्या सेशन क्या, हम लोग स्पेस क्रिएट करते थे साथ साथ मिलके ध्यान करने का स्पेस। एंड मुझे कुछ पता नहीं था बट मेरे चाहत बहुत था कि सबको ध्यान पहुंचाना है। एंड I मैं बालकनी में, जहाँ बालकनी में जाके यहाँ से शायद मैं ये Depression बर्दाश्त ना करके यहाँ से कूद के मर जाऊंगी, ऐसा थिंकिंग जहाँ था, उसी बालकनी में मैं जाके विजुलाइज करती थी कि ये सब ध्यान में हो गए। मेरे सोसाइटी के सब लोग बड़े-बड़े मास्टर्स जो हैं, सेठ बालकृष्णा सर से मैं बहुत इंस्पायर होती थी। मैं ड्रीम करती थी कि सेठ बालकृष्णा सर यहाँ आ रहे हैं और यहाँ सबको वो ज्ञान दे रहे हैं, वो सेठ नॉलेज दे रहे हैं। तो वो आ, ये ऐसा हो रहा था घर में ध्यान करना। और मैं आ, सबको वो जो मैट्रेसेस अरेंज करना, पिलोज अरेंज करना, ताकि वो कंफर्टेबली, सर बोलते हैं कंफर्टेबली ध्यान में बैठना है, कंफर्टेबल पोस्चर। तो ये जो फंडामेंटल थिंग्स है मैं वो कीनली पकड़ती थी। बचपन से मेरा आदत है, कॉन्सेप्ट क्या है, रूट लेवल तक जाके अम, समझना है। सो सर बोलते थे बॉडी को आरामदायक स्थिति में, बॉडी को स्ट्रेट ऐसा बैठ के परेशान नहीं करना। मीन्स सर इतना केयर लेते थे कि बॉडी को भी परेशान नहीं करना, बॉडी को भी फ्रीडम देना। सो मैं कुशनिंग, एसी, वाटर, वाटर पे पिरामिड कैप लगाना, वाटर को चार्ज करना, वो चार्ज्ड वाटर पीने का अनुभूति न, सबको आना है कि ये छोटी-छोटी चीज़ों को जो सर बताते थे, I used to feel so much joy inside me कि वो जॉय उनके चेहरे में जॉय जो देखती थी, पावनी मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत पीसफुल लगा। इतने साल मैं रोती थी जीवन में, अब ना मुझे लग रहा है कि खुशियाँ आ गए मेरे जीवन में। ये मेरे लिए स- मैं लगता था कि सार्थक हो गया मेरा जीवन, ये सुन के उम, कि किसी के जीवन में खुशी आई है, किसी के जीवन में सेलिब्रेशन आया। तो ये मैं हैप्पी फील करती थी। अब मुझे जो तरसती थी बचपन से सेलिब्रेशन के लिए, मुझे वो जी रही थी। मेरा घर मंदिर जैसा बन गया था, क्योंकि सब हैप्पीनेस था, वननेस था, हमारे में कोई डिस्पैरिटी नहीं था। जो भी लेडीज आते थे हम गॉसिप नहीं करते थे, कैसे ध्यान को आगे बढ़ाना है यही चर्चा होता था।
Paavani जी, जैसा कि आपने ध्यान दिसंबर में Patriji को ऑनलाइन ही, मतलब फिजिकल नहीं मिले कभी भी, pmc तेलुगु के द्वारा ही मिले, तो क्या आपकी Patriji के साथ फिजिकल मुलाकात हुई और कब हुई?
pmc तेलुगु के द्वारा। हम्म। ये भी बहुत ही मतलब सरप्राइज और एक्स्ट्राऑर्डिनरी थिंग मेरे लाइफ में हुआ। एक्स्ट्राऑर्डिनरी कि हम लोग ऋषिकेश गए थे अक्टूबर में, ना, उसी साल ज-, मतलब जनवरी में रेजोल्यूशन लिया, हम सब कुछ मास्टर्स यहाँ Faridabad से ग्रुप बन गए और गए, एंजॉय किया बहुत। अम, सर को दूर से देखा तो इतना रोई, इतना रोई। पहली बार तो, अम, इतने में मुझे ये बोलना है कि इससे पहले, अ, जब ध्यान में आई, हेमा आंटी जो मुझे इंट्रोड्यूस किया ना, उन्होंने वसंता मैम को फ़ोन करके, पता नहीं उनको नंबर कहाँ से मिला, वसंता मैम जो दिल्ली मास्टर हैं, अम, वसंता शास्त्री जी, उनसे, अ, मुझे मेरे से मुलाकात करवाया। तो उसके बाद वसंता मैम ने क्या किया, अ, वसंता मैम, विभा गुप्ता मैम हमारे, अम, जगह आए थे Faridabad, ध्यान का सेशन किया। उसके बाद जस्सी मैम को इंट्रोड्यूस किया और आपको इंट्रोड्यूस किया, और कैसे आपने नो डॉक्टर नो मेडिसिन का हमको स्काइप में, अ, आपने सेशन लिया हमारे ग्रुप के लिए।
सेशन में।
अम, ऐसा स-, दिल्ली मास्टर्स इतना, अ, हेल्प करते थे एंड, अ, वसंता मैम हमेशा कोशिश करते थे कि कोई मास्टर्स यहाँ आए और सेशंस लें। <clears throat> ऐसा मुझे, अ, मैडम से बहुत सपोर्ट मिला। शास्त्री सर बोलते थे कि ऐसा सा तेलुगु में संबोधित करते थे, बंगार तल्ली मीन्स, uh, माय डियर चाइल्ड करके वो इतना प्यार से संबोधित करते थे। He was like a father, he used to be like a father. बोलते थे कि तुमको कभी भी ज़रूरत है तो मुझे बोलना, मैं, हम लोग है।
आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, करो करके सारा इंकरेजमेंट हमको यहाँ दिल्ली सीनियर मास्टर्स से मिलता था। और इस दौरान उन लोगों ने ही बोला ऐसा कुंभ होता है, आइए। फिर कुंभ में, कुंभ में जाने से पहले मुझे ये इम्पोर्टेंट कहना है कि कृष्णा बोम्मा जी से फ़ोन कॉल में बात हुई और बालकृष्णा सर, रामराजू सर और दीप्ति नादरला मैम, ये तीन मास्टर्स हमारे Faridabad आके सत सेशन किया है, सत विज्ञान का सेशन किया है और हम सब वो भी अटेंड करने का अपॉर्चुनिटी मिला। उसके बाद ऋषिकेश जब गए थे फिर तब patriji से मुलाकात हुई। बट सर ने बोला मार्च में अगले साल आऊँगा, ऐसा बोला। हम सारे मेंबर्स ने रिक्वेस्ट किया, बट ऐसा हुआ ऋषिकेश से आते ही फिर मुझे कॉल आता है कि patriji आना चाह रहे हैं। तो मैं तो हैरान हो गई, मुझे कुछ नहीं पता सर को कैसे welcome करना है, मुझे बिल्कुल नहीं पता, बहुत डर था। मैंने बोला मुझे कुछ पता नहीं है, हमारा नॉलेज बहुत कम है, तो आपको कुछ करना नहीं है, सर आ, आएंगे, ये बहुत बड़ी बात है। तो हमने मेरे घर में मेरे मदर इन लॉ, मेरे हस्बैंड सबने बोला definitely we should welcome such great master, welcome करेंगे। तो हमारे पूरे ग्रुप ने patriji का जो Faridabad मास्टर्स है इतना ग्रैंड welcome दिया, पिरामिड तोरण बनाया लेडीज़ ने, लैडर्स पर चढ़ के खुद लेडीज़ ने सारा काम किया। लेडीज़ का ही ग्रुप था उस वक्त, तो बहुत अच्छे से welcome किया सर को। और सर जो मैंने रेजोल्यूशन लिया था कि 108 पीपल को बोलूँगी जस्ट, क्योंकि dhyan तो सिखाने लायक मुझे नॉलेज नहीं था, तो वो सर आए, हम पूरा सोसाइटी में घूम घूम के कम से कम 500 पीपल को कवर किया हमने। आइए ऐसा बहुत बड़े मास्टर, एनलाइटेड मास्टर आ रहे हैं, बट मेरे ख्याल से 40 पीपल भी नहीं आए हैं। जितने लोगों को हमने कवर किया 30 टू 40 पीपल भी हम नहीं देख पाए, बट बाहर से पता नहीं कैसे आए। और उस दिन वसंता मैम ने खाना बनाया, शास्त्री सर और जो पाइमा टीम है दिल्ली के, उन सब बच्चों ने बहुत अच्छे से अरेंजमेंट्स किया सर के लिए, सेशन करने के लिए। और हम Faridabad मास्टर्स भी उनके साथ जुड़ के हम सीख रहे थे कि कैसे क्या करना है। और सर जब सेशन लिया पूरा हॉल भर गया, 500 पीपल वर there around. मतलब मैं जनवरी में शुरू किया ना dhyan के बारे में बताना, तो रेजोल्यूशन लिया, तो 500 पीपल आके dhyan भी कर लिया सर के द्वारा, वो हो गया।
सो ये हुआ। उस दिन जब सर आए थे रात को सेशन करके घर वापस आए थे, खाना सबको परोसने का उन्होंने शुरुआत किया और ज़िम्मेदारी दे रहे थे बच्चों को, तुम अच्छा सा करोगे ना, ये खाना सही से परोसोगे ना। मैं देख रही थी कि सब पहले बार वो सब अ, समझने के लिए कोशिश कर रही थी एक एक वर्ड को कि उनके मुखतः क्या आ रहा है, मैं सीखूं। तो खाना परोसने का जो हर एक इंसान का, हर एक मास्टर का कैसे ख्याल रख रहे हैं, मैं देख रही थी। बट बहुत अंदर डर था, मेरे से गलती ना हो जाए, हमारे घर में कोई गलती ना हो जाए, सर आए हैं तो। फिर खाना परोसने के लिए पूछने के लिए मुझे भेजा मास्टर्स ने। मैं जाके सर खा, खाना परोस दूं करके पूछा तो सर से डांट पड़ी। मुझे तुरंत समझ में आया मेरे से तो कुछ तो गलती हो गई, सर ऐसे ही नहीं डांटेंगे। ये ट्रस्ट कंप्लीट था मुझे, फुल एंड फाइनल होता है उनका वर्ड्स, ये कंप्लीट ट्रस्ट था। किसने सिखाया मुझे पता नहीं है, मुझे फील होता था सर हर एक शब्द परफेक्ट वो निकलता है। सो डांटे हैं तो मेरे से कुछ गलती हो गया तो सॉरी सर, सॉरी सर बोल दिया। तो तुरंत उनके आंख करुणा में बदल गए और बोला पहले सबसे पूछिए, सबको देखिए खाना खाया है कि नहीं। तो फिर मुझे समझ में आ गया, तीन दिन लग गया उसको समझने में कि आ, क्या इम्पोर्टेंस है इसका। फिर उस वक्त समझ में आया कि सर बोलना चाह रहे हैं कि हमारे घर, हमारे पास कोई आते हैं तो सबको इक्वली ट्रीट करना है, ऐसा नहीं है कि सबको छोड़ के, मतलब सिक्सटी टू सेवेंटी पीपल थे घर में, सबको छोड़ दिया और सर के पीछे ही रह गए। He doesn't need that. Sir चाहते हैं कि आप एक पिरामिड मास्टर हो तो आपका जिम्मेदारी क्या है, सबको अपनाना है, सबको वो कंफर्ट जोन महसूस कराना है। They should feel that they it is their home. ये मुझे समझ में आ गया कि ये सिखा रहे हैं। अब मैं आज तक, मैं अभी तक पूरा सीखी नहीं हूँ, सर से सीख ही रही हूँ और कोशिश करती रहती हूँ। अब मुझे पता है मैं वो फंडामेंटल्स में ही हूँ, बट मुझे बहुत अच्छा लगता है कि इस जीवन में इतना बड़े-बड़े सीख, मतलब हम लोग बहुत बड़ा कहीं भागते हैं सीखने के लिए, बट ये छोटे-छोटे चीज़ों में सर हमेशा वहाँ patriji का कॉन्शियसनेस मुझे फील होता है। ये मैं बहुत फील करती हूँ सर का प्रेजेंस को उन चीज़ों में करते हुए भी सर ऐसा बोलते हैं। सो मैं जीती हूँ, उनके साथ हूँ ऐसा, बट मैं बहुत इम्परफेक्शन अभी है, बट मुझे सीखने का तो बहुत मन है, ऐसा बनने का मन है।
Paavani जी, इम्परफेक्शन वर्ड तो कोई ठीक नहीं है, बट ज़िंदगी में हर क्षण हर पल सीखते रहना चाहिए। जब तक हमारे ये श्वास हैं इस शरीर के अंदर तो हमें सीखते ही रहना है।
हम्म।
हम इम्परफेक्ट हैं इसलिए नहीं सीखना, बट हमें सीखना है इसलिए सीखते रहना है।
श्योर।
हाँ, तो आपने जो ध्यान शुरू किया, ध्यान से आपके जीवन में जो खुशियाँ आपको आज तक नहीं समझ आई थी, उत्सव के रूप में आपने मनाना शुरू कर दिया और साथ ही साथ आपने सेवा भी शुरू कर दी।
हम्म। हम्म।
तो आपने इस सेवा के रूप में आपके साथ बहुत से सहयोगी हैं Faridabad के, ठीक है, आपने इस कार्यक्रम को, सेवा के कार्यक्रम को और कैसे आगे बढ़ाया? आप सुना है कि आप गांव-गांव जाकर आप ध्यान सिखाते थे और आप ज़्यादातर स्त्री जो है आपके वही पूरे ग्रुप में थी जो सब इकट्ठी होकर ध्यान सिखाने जाती थी, तो उनके बारे में हम उस बारे में जानना चाहते हैं।
यस। हम्म। अभी घर में ये सब हो रहा था, रेगुलरली लेडीज़ आ रहे थे। अब क्या हुआ, कोविड का ये जो क्वारंटाइन का पीरियड आ गया था, लॉकडाउन का, तो कोई Patriji ने डिक्लेयर किया कि सब अपने अपने घरों में बैठ के ध्यान करेंगे। सो हम फॉलो किया, हमने रूल्स फॉलो किया। सो वो जो मिल के करने वाला काम बंद हो, बट बहुत लोग अपसेट हो रहे थे कि ये जो मिल के करने वाला काम नहीं हो पा रहा है ना, वो ध्यान नहीं हो पा रहा है। तो जूम सेशन शुरू किया। बहुत डर लग रहा था क्योंकि मैंने बोला बहुत ही जल्दी जल्दी ये सब हो गया, क्या करना है <laughs> जूम में। तो जूम सेशन के द्वारा हम लोग जो सीनियर मास्टर जो श्रीदेवी जी हैं, उनको हिंदी नहीं आता है, उनके द्वारा कुछ कुछ सेशंस हम लोग करवाते थे, हम लोग ट्रांसलेट करते थे हिंदी में और ग्रुप meditation करते थे। ऐसा चल रहा था। बीच बीच में दिल्ली मास्टर्स को भी इनवाइट करते थे। ऐसा चल रहा था थोड़ा जूम सेशंस। इतने में जो जनरल जूम सेशंस में सर आते थे, बाहर कोई कोलकाता सेशन में आए या कहीं कहीं सर जाते थे और सबसे बात करते थे। इस दौरान हम बात करने का हिम्मत हमने नहीं किया, तो दीप्ति नादेला मैम ने बोला सब बात कर रहे हैं नॉर्थ इंडियन मास्टर्स, आप क्यों नहीं बात कर रहे हो, आप और आपके बेटी दोनों बात करिए, कल मैं देखना चाह रही हूँ। तो नेक्स्ट डे मैंने हिम्मत किया सर से बात करने के लिए। सर को बताया कि ऐसा हमारे कम्युन जो हमारे सोसाइटी के लेडीज़ थे के साथ ही जूम सेशन अभी कर रहे हैं, पहले घर में करते थे, वही पार्टिसिपेंट्स ये भी कर रहे हैं। बट मैंने सर को बोला सर कम्युनिटी लेवल पे करने का बहुत मन है, ये तो बहुत ही थोड़ा सा ये शुरू किया बट बहुत बड़ा कम्युनिटी लेवल पे करना मेरा आ, हमारा अंदर ख्वाहिश है, तो कम्युनिटी तक कैसे जाएं। तो सर ने बोला कम्युनिटी का मैडम आप तो पूरा दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव और गाज़ियाबाद सारे प्लेसेस का नाम बता दिया, उस सबको जला डालोगे। तो सर जला डालोगे क्यों बोल रहे हैं? हमने बोला ना कि सर एक वर्ड भी बहुत ही एप्ट यूज़ करते हैं। तो फिर हमको समझ में आया कि नॉन vegetarianism को जला डालेंगे। तब हमको समझ में आया एक ग्रुप का एक पर्पस होता है, तो ये हमारा Faridabad का ग्रुप का पर्पस है vegetarianism को स्प्रेड करना। इतना हमको समझ में आया, बैक ऑफ द माइंड था। सर गाइड कर रहे हैं तो कैसे आगे ले, because I am clueless, मुझे कोई कुछ पता नहीं है कि कैसे जाना है। कि बाईस तेईस साल चार कमरों में बैठी थी, किसी से मिलना नहीं, बात करना नहीं, कुछ नहीं। तो कम्युनिटी लेवल पे जाना है, जाना ही जाना है, तो कैसे जाना है समझ में नहीं आ रहा था। तो ठीक है, एक तो क्लू मिल गया, vegetarianism है हमारा पर्पस। एंड उसके बाद क्या जब लॉकडाउन फिनिश हो गया, देन हमको एक अपॉर्चुनिटी मिल गई सर से मिलने के लिए। सर से बोल के साथ बात किया मैंने कि कुछ ग्रुप में पीछे खड़ी थी, आगे जाने का हिम्मत नहीं था, तो सर वहाँ से बुलाया इशारा करके, आइए आप क्या बोलना चाह रहे हैं बताइए, ऐसा बोला। मैं पीछे थी तो सर मुझे समझ में आ गया, या मैंने जो बात करना है मुझे बात करना है, ये इशारा है सर का, बोलो। सर को समझ में आ गया। तो फिर मैंने बताया, सर हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे गांव हैं, हंड्रेड्स ऑफ विलेजेस हैं, बट हमको समझ में नहीं, सिक्योरिटी गार्ड्स को बुला के हमने सेशंस किया, क्योंकि सिक्योरिटी गार्ड्स बहुत सारे इर्द गिर्द विलेजेस से आते हैं, उनके द्वारा हम विलेजेस को भी पहुंचना चाह रहे थे, बट वो सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं। सर हम लोग कुछ भी करना चाह रहे हैं तो वो नहीं कर पा रहे हैं, कहाँ हम गलती कर रहे हैं, आप प्लीज़ बताइए। तो सर ने एक ही स्टेटमेंट दिया, वन विलेज ट्वेंटी डेज। सो वो एक ऑर्डिनरी स्टेटमेंट नहीं लगा, एक ह्यूज पावर मुझे दिखा उसमें, फील हुआ एनर्जी, बहुत ही बड़ा है ये कार्य, ये ऑर्डिनरी नहीं है, ऐसा फील हो गया मुझे। तो कैसा करना है, कैसा करना है, बहुत टाइम लग गया, बहुत इतने में बहुत टेस्टिंग हुआ मेरे लाइफ में, बहुत सारे चीज़ें, बहुत कुछ सीखने के लिए मिला कि तुमको ये सीखना है, ये सीखना है, वहाँ ध्यान कराने से पहले तुमको ये रिफॉर्म अपने अंदर कराना है। तो फाइनली मुझे एक ऐसा अपॉर्चुनिटी मिला कि न्यू मास्टर्स ज्वाइन होना, न्यू मास्टर्स ग्रुप में ज्वाइन हो रहे थे। बहुत ही वंडरफुल ब्राइट मास्टर्स थे न, वो बहुत लोग patriji से मिले भी नहीं, बट फिर भी वो वो इंटेंशन जो है सर का, उनसे जुड़ गए। उनको भी था कि ध्यान पहुंचाना है, हम बेनिफिट पा रहे हैं तो ये ध्यान पहुंचाना है। सर के प्रति इतना रेस्पेक्ट है उनको, तो फॉलो करना है सर का वर्ड्स के ऊपर इतना ट्रस्ट था। सो, ये सारा एक वंडरफुल ग्रुप फॉर्म हुआ। उसमें लेडीज़ हैं, जेंट्स भी है, मैक्सिमम बहुत हद तक लेडीज़ हैं। तो यूथ भी है, जुड़ गए और सब तरीके का मास्टर्स आ गए और हम एज अ ग्रुप जाके विलेजेस में करवाने का मौका मिला। एक नज़दीक में विलेज में नागर जी करके हैं और विनोद गुप्ता जी, ये सब हमको सपोर्ट किया। नज़दीक के विलेजेस में जाके परिचय करवाया नागर सर ने, वो वहीं के लोकल हैं, तो उसके द्वारा हम बिल्डअप करते रहे और गांव के कम्युनिटी हॉल में हम लोग करवाना शुरू किया। उसके बाद एज अ ग्रुप जाके ये जो आंगनवाड़ी आंगनवाड़ी वहाँ भी हम लोगों ने करवाना शुरू किया और करते करते अब एक पिरामिड मास्टर जो patriji से मिले नहीं, अमेरिका में अपने बेटे के साथ रहने के लिए कुछ दिन वेकेशन के लिए गए और वो बहुत ही बिजी पर्सन है, यहाँ प्रिंसिपल है, वहाँ वेकेशन में उनको खाली टाइम मिला तो patriji का वीडियोस के साथ उनको कनेक्शन हुआ और patriji के प्रति बहुत रेस्पेक्ट आ गया और पिरामिड बनाने का चाहत उनमें बिल्डअप हुआ और पिरामिड मास्टर्स को जानना है Faridabad में कौन है, ऐसा किसी से नंबर लेके अ, मुझे कांटेक्ट किया और हम थोड़ा फ्रेंडशिप हो गया और उनके स्कूल में हमने एज अ ग्रुप जाके उनके टीचर्स को पहले करवाया और उसके बाद बच्चों को रेगुलर दस दस मिनट का हर एक क्लास का सेशन एज अ ग्रुप में या सिंगल क्लास में जाके ऐसा करवाते थे। और वो जो मास्टर है कमलेश डागर जी, वो उनके हस्बैंड और मिस्टर डागर और मिसेस डागर मिलके पिरामिड लेके आए उनके घर पे ही छत पे 22 बाई 22 फीट पिरामिड ले, साक्षात्कार हो गया। ये एक्चुअली ये जो वर्क जो हो रहा था गांव में जगह जगह, वो एनर्जी बिल्डअप हो रहा था। ग्रुप मेंबर्स लगातार ध्यान प्रचार करना, ध्यान करना, ये ये जो ग्रुप है हमारे टीम का जो लगन, वो परसीवरेंस और परसिस्टेंस और कंसिस्टेंसी वो एंड patriji के प्रति वो हम्बलनेस कि सर का गाइडेंस बहुत कीमती वो ले पा रहे थे, because they are already there, planning में है उनका, तो वो समझ पा रहे थे कि मुझे ये करना है। तो इसके वजह से क्या एनर्जी बिल्डअप होती रही। इन लोगों का बहुत चाह था पिरामिड लेके आना है, जो ये चाह रहे थे उन्होंने मैनिफेस्ट किया, ये कमलेश डागर जी ने, वो क्रिएट हो गया। और जान बाबूजी करके वो वो आके वो पिरामिड कंस्ट्रक्शन में एंगल बनाने के लिए साउथ से आए हैं। राम नादल्ला जी ने हेल्प किया उस मास्टर तक पहुंचाने में। सो, एक टीम वर्क है, बहुत बड़ा टीम है। Faridabad नहीं, दिल्ली नहीं, हम सब एक टीम है। हालांकि हम Faridabad में कर रहे थे, बट बहुत सारे सीनियर मास्टर्स हमका इन पर्सन हेल्प कर रहे थे। किसी ने फ़ोन नंबर दिया, किसी ने इंट्रोडक्शन किया, किसी ने हमेशा लगातार हमारे पीछे रह के सलाह दे रहे थे, ऐसा हो रहा था।
Paavani जी, जैसा कि आपने जिक्र किया कि आपको patriji के माध्यम से ये लगा कि हाँ मुझे vegetarianism के ऊपर काम करना है, तो आपने इस काम के कैसे इंजाम दिया, मतलब किस तरीके से आपने रैली निकाली?
यस, जब पिरामिड बन गई थी, पिरामिड पिरामिड इनॉग्रेट करना था, तो उसी दिन हम रैली भी निकाले थे। एंड सारे ग्रुप मेंबर्स के योगदान से, मतलब अपने हाथों से पहले ध्यान किया, मौन में रह के बैनर्स बनाए हम लोग। उसके बाद रैली उस उस इलाके में हुई जहाँ कंटिन्यूस वो स्ट्रेच पूरा मीट शॉप्स है एंड पूरा वो लोकेलिटी बहुत सारा नॉन वेज ईटिंग होता है। एंड वहीं पिरामिड भी बनी है और वहीं रैली भी हुई है एंड वो भी patriji के बर्थडे पे इलेवेंथ नवंबर ऐसा हुआ है। और ये एक बहुत बहुत आनंददायक इवेंट था जहाँ बहुत सब लोग जब भी दिल्ली मास्टर्स भी आए थे, आप भी आए थे उस दिन, तो वो सब बहुत लाइट फील कर रहे थे, एक सुकून सा फील कर रहे थे, किसी को भी स्ट्रेन नहीं था, इतना ब्यूटीफुली वो डिवाइनली वो रैली हुआ, कोई भी दिक्कत नहीं हुआ।
मैम, जैसा कि हम जानते हैं कि आप जब गांव-गांव में जा रहे थे तो आपकी मुलाकात किसी केबल ऑपरेटर से भी हुई, तो उसके बारे में हम जानना चाहते हैं आपसे।
यस, हम जब हमारे बैक ऑफ द माइंड था कि pmc hindi को कैसे लोगों तक पहुंचाना है, तो एक ज़रिया एक, क्योंकि वहाँ गांव में केबल नेटवर्क बहुत चलता है, तो केबल टीवी के थ्रू जाना है, तो एक डिवाइन डिवाइनली हुआ, क्योंकि एक्चुअली तो बहुत वो लोग देखते हैं कि किसको अलाउ करना है किसको नहीं, बट मैं सोचती हूँ कि ये सर का ही वो कॉन्शियसनेस था कि यहाँ वो वर्क होना ही था, बट हम वहाँ ट्राई ज़रा किया एंड ऑलरेडी ध्यान प्रचार वहाँ गाँव में हो रही थी, एक एनर्जी बिल्डअप हो रही थी, तो जैसे ही हम लोगों ने अप्रोच अप्रोच किया वो वन गो में एक्सेप्ट कर लिया। उन्होंने यही बोला कि कोई कमर्शियल एक्टिविटी इस चैनल में अगर हो रही है तो मैं अलाउ नहीं करूँगा, बट हमने बोला ये कमर्शियल नहीं है, ये हर एक घर तक सत्य का दर्शन देने के लिए ये चैनल है, एकदम सत्य ही हम बोलते हैं इस चैनल के थ्रू। एंड हमेशा यही रहता था हम सभी के अंदर कि pmc hindi के लिए हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि सर का विजन है कि pmc hindi के द्वारा जल्दी से जल्दी ध्यान प्रचार हो जाएगा, ताकि ध्यान जगत और शाकाहार जगत बन जाएगा हमारा। तो हम ज़रूर कोशिश करते रहते थे और वो चांदनी केबल ऑपरेटर ने हमको अपॉर्चुनिटी दिया, वो टेलीकास्ट करते हैं अभी भी, और उनको बहुत बहुत धन्यवाद हम हम सब मिलके करना चाह रहे हैं हमारे Faridabad टीम से। एंड और एक नेटवर्क भी एबीसी करके बल्लभगढ़ में, पलवल में, वो ऑपरेटर से मुलाकात हुई। ये मैम जो प्रिंसिपल मैम है उनके बेटे के द्वारा उनसे कनेक्ट हो पाए और वो भी तुरंत उन्होंने एक्सेप्ट किया और PMC Hindi satellite TV network के द्वारा, सैटेलाइट नेटवर्क के द्वारा वो टेलीकास्ट हो रही है। ये है, ये मैं सो मैं यही फील करती हूँ कि जगह जगह ध्यान प्रचार करने के वजह से वो एनर्जी जो बिल्डअप हुआ है ग्रुप वर्क, टीम वर्क के वजह से, वो वननेस कॉन्शियसनेस में रह के करने के वजह से ये हुआ है। एंड
बहुत अच्छा Paavani जी, आपने हर फील्ड में काम किया है, क्योंकि हमेशा जो आप फिजिकल दान भी कर रही हैं, ज्ञान दान भी कर रही हैं, लोगों को ध्यान भी सिखा रही हैं, और ऐसा भी आपका जो ग्रुप है पूरा उसमें एक यूनिटी है और पूरी ग्रुप उस यूनिटी के माध्यम से एक जो और दान है जिसको हम धन दान कहते हैं, क्योंकि बिना धन के भी आजकल काम नहीं होता, तो उसके लिए भी मैंने बहुत सुना है कि आप हर जगह पे हमेशा इकट्ठे होकर दान करते हैं।
हम्म। हम्म। यस।
तो आप उसके बारे में हल्का सा हमें बताइए।
मैं बहुत बहुत फॉर्चुनेट फील करती हूँ कि ऐसा ग्रुप के साथ मैं हूँ। I am one of that member. मुझे वो अपॉर्चुनिटी मिला उनके साथ रहने के लिए, क्योंकि ऐसे प्योरिटी में रहते हैं कि जब भी अ, patriji का जो वर्क है, pmc hindi का वर्क है, या न, अ, ध्यान जगत और शाकाहार जगत साकार करने के लिए या पिरामिड जगत साकार करने के लिए कुछ वर्क है, सो उसमें ज़रूर हमारे मेंबर्स कंट्रीब्यूट करते हैं। मतलब अ, कोई फोर्स नहीं होता है। हम क्या करते हैं, न, एक गुप्त दान का एक डिब्बा क्रिएट करते हैं, ताकि एक एक फैमिली का एक एक सिचुएशन होता है, वो करना चाहते हैं तो भी ज़बरदस्ती नहीं कर पाते हैं, तो किसी के ऊपर प्रेशर नहीं होना चाहिए, तो गुप्त दान करते हैं। अम, किस किसने कितना दिया किसी को पता नहीं चलता है, बट अमेजिंगली अमेजिंगली वो जो सा- पूरा हो जाता है, वो नीड पूरा हो जाता है। मैं हम लोग पहले इकट्ठा करने का कुछ नहीं करते हैं ना, थोड़ा थोड़ा एवरी मंथ थोड़ा सा पैसे जोड़ने के लिए कोशिश करते हैं, थोड़ा बेस मनी अरेंज करने के लिए, और जब भी एक मौका आता है तो ज़्यादा निकालने के लिए कोशिश करते हैं, और कुछ हमारा अलग वाला खर्चा जो अननेसेसरी वाला लगता है वो कम करते हैं, एक ड्रेस खरीदना है वो बंद कर देते हैं और ये करते हैं ऐसा, ताकि हमको खुशी मिलती है एंड हम उसमें वन डेफिनेटली है। हम सच में मैं फॉर्चुनेट फील करती हूँ ऐसा ग्रुप में रहने के लिए।
बहुत ही बहुत अच्छी बात आपने बताई कि हम जो एक हमने पेटी बना लिया एक, जिसमें कोई अपनी इच्छा से कितना भी डाले, उसमें किसी के लिए कोई बंधन नहीं है।
हम्म, हम्म, नहीं है।
तो अभी आपने एक बहुत रिसेंटली एक पिरामिड ध्यान जगत पत्रिका आती है, मतलब आपको मैंने देखा है कि हमेशा हर जगह पे आपने हमेशा देने की कोशिश करी है।
हम्म,
तो अभी आपने पिरामिड ध्यान जगत पत्रिका में भी बहुत अच्छी कंट्रीब्यूशन करके भेजी है Faridabad से।
यस, हम्म,
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और बहुत बहुत शुक्रिया। अभी एक लास्ट मैसेज आप हमारे दर्शकों को क्या देना चाहेंगे?
धन्यवाद आपको। हम्म। आ, मेरे लाइफ से मैंने आ, ये मेरे एक्सपीरियंस से मैंने ये सीखा कि एवरी बीइंग इज़ स्पेशल. वो इंसान हो या अम, patriji के द्वारा मुझे ये सीखने के लिए मिला कि हर एक प्राणी कीमती है, तो अनेक प्राणी को रेस्पेक्ट देना है एज इट इज़, जैसे वो है वैसे हमको बस अ, हमेशा इज्जत देना है और हो सके तो प्यार से भी उनको अम, अ, अपनाना है, बस यही है। एंड वो जो यूनिकनेस हर एक इंसान में है उसको पहचानना है। कुछ कमियां होते हैं होती है तो कुछ खूबियां भी होती है, तो वो खूबियां ही हमारे यूनिकनेस है, कमियां भी हमारे यूनिकनेस है। सबको एक्सेप्ट करना है, हम क्या कर सकते हैं, हम किस लिए आए हैं इस भूमि पे, ये जानना है और जान के उसके ऊपर अ, काम करते रहना है। मैं ये कहती हूँ कि उसके लिए कुछ ज़्यादा स्ट्रेस भी नहीं लेना है। आ, जो हम करने के लिए आए हैं हमारे आंखों के सामने दिखता है, तो उसको पहचानने के लिए ध्यान करना पड़ता है। सो श्वास के ऊपर ध्यान रख के ध्यान करना, यही patriji ने हमको सिखाया। तो मैं चाहती हूँ कि ये श्वास के ऊपर ध्यान हर एक तक पहुँचे ताकि वो अपने आप को जान पाए। Thank you so much PMC Hindi, thank you Patriji.
Thank you Paavani ma'am.
Thank you ma'am,
आपकी इस सुंदर यात्रा से हमने बहुत कुछ सीखा और ऐसा मानते हैं कि हमारे दर्शक भी बहुत कुछ सीखेंगे। तो आज के लिए हम आपसे आज्ञा चाहते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
thank you, thank you so much for this opportunity. ऐसा मौका मिला मुझे, बहुत बहुत ग्रेटफुल फील कर रही हूँ। Thank you.
दोस्तों, हमने Paavani जी की Aatma Ki Yatra सुनी। सभी कठिनाइयों के बावजूद जो उनके जीवन में बाद में जो उन्होंने हासिल किया, जो खुशियाँ, जीवन को उत्सव के रूप में बनाना और पति जी के एक एक शब्द को समझना और उसको जीवन में उतारना, किस तरीके से हम लोगों की मदद कर सकते हैं और अपने जीवन में क्या लक्ष्य था उनका इस धरती पर आने का, उनको वो भी समझ आई। तो आप भी हमेशा अपने जीवन के लक्ष्य को समझिए, सबसे प्यार करना सीखें। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बच्चों के साथ भी हमेशा प्यार से रहें, उनकी जो भी अंदर की खूबियां हैं उनको उसके लिए प्रोत्साहित करते रहें और अपने जीवन के लक्ष्य में आप ज़रूर पहुंच जाएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ Aatma Ki Yatra में एक नए मास्टर के साथ। तब तक के लिए आज्ञा चाहते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
pmc Hindi बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन।